नमस्कार दोस्तों, Advise&education में आपका स्वागत है। गाइस, जो फरीदाबाद में आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे पीएन के लिए और Sweeper के लिए 15 तारीख को और 16 तारीख को, उन क्वेश्चनों को मैं आपको लेकर आया हूं। उनको अपने दिमाग में बैठा लीजिए ताकि तुम समय पर उनको बता सकें गाइस। तो गाइस स्टार्ट करते हैं ज़्यादा समय ना लेते हुए। तो गाइस जो अदर स्टेट के हैं उनसे भी पूछे गए हैं, तो अदर स्टेट से जिस हिसाब से पूछे गए मैं उनको बता रहा हूं। जैसे कि कोई हिमाचल का स्टूडेंट था तो हिमाचल के से स्टूडेंट कैसे पूछे गए थे, हिमाचल का राज्यपाल कौन है? तो हिमाचल का राज्यपाल है गाइस शिव प्रताप शुक्ल। कौन है गाइस? शिव प्रताप शुक्ल। और हिमाचल का सीएम कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। किसकी सरकार है गाइस? कांग्रेस की, कांग्रेस सरकार है गाइस। तो राज्यपाल कौन हुए? शिव प्रताप शुक्ल। और सरकार किसकी है? कांग्रेस की। और सुखविंदर सिंह सुक्खू इसके राज्यपाल हुए। तो गाइस हिमाचल की राजधानी क्या है? शिमला। तो गाइस जरूरी नहीं है कि हिमाचल के से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, किसी से भी पूछा जा सकता है, जनरल जीके का क्वेश्चन है, ठीक है गाइस। अब हिमाचल पर, हिमाचल का राज्यपाल मैंने बता दिया शिव प्रताप शुक्ल, लेकिन हिमाचल की राजधानी क्या रहेगी? शिमला गाइस। हिमाचल कब बना था? 1971 में गाइस, 27 जनवरी 1971, जब हमारा बांग्लादेश बना था, हमारा नहीं पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग किया था। तो उस समय सीएम प्रधानमंत्री कौन था? इंदिरा गांधी। याद रखना गाइस, 27 जनवरी 1971 को बना था हिमाचल, राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल। और सुखविंदर सिंह कौन है गाइस? वहां के सीएम, सरकार कांग्रेस की। इसके बाद पूछा गया गाइस उत्तराखंड, उत्तराखंड का राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह। और सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी। तो पुष्कर सिंह धामी कहां के हैं, कौन सी सरकार है? बीजेपी। ठीक है गाइस, गुरमीत सिंह उत्तराखंड, पुष्कर सिंह धामी सीएम। और कब बना था? 9 नवंबर 2000 को बना था। तो 9 और नवंबर और 2000। इसके बाद गाइस राज्यपाल उन्नीस सौ उनचास, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को बना था राजस्थान। राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। और राजस्थान के सीएम कौन है? अशोक गहलोत। और अब सरकार किसकी है? कांग्रेस की है राजस्थान में। गाइस आगे ब-, आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरे वीडियो को अभी आप, निवेदन है आपसे, बड़ी मेहनत लगी है, बहुत लोगों से पूछताछ करिए तभी मैं आपको बता रहा हूं। मेरे वीडियो को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब अभी करें गाइस, आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है गाइस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस जो फरीदाबाद से रिलेटेड पूछा गया है पीएन से और, अ, पीएन से और Sweeper से 2023 में फरीदाबाद के डीसी कौन है? विक्रम सिंह। तो पूछा फरीदाबाद आप कहां से हो? फरीदाबाद से सर। तो फरीदाबाद के डीसी का नाम बताएं, तो क्या है? विक्रम सिंह। कौन है? विक्रम सिंह। फरीदाबाद में गांव कितने हैं गाइस? 413 गांव हैं। तुरंत बता देना, how many villages are there in Faridabad? It's 413। इसके बाद गाइस लोकसभा सीट, तो गाइस लोकसभा सीट कितनी, कितनी है फरीदाबाद में? एक। सांसद कौन है? कृष्णपाल गुर्जर। और कितनी बार रहे हैं? दो बार। ठीक है गाइस, चौदह और पांच उन्नीस और उन्नीस और पांच चौबीस, दो बार। चौदह से लेके उन्नीस तक, उन्नीस से लेके चौबीस तक, चौदह से लेके उन्नीस, उन्नीस से लेके चौबीस। सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत वाला जिला कौन सा है? रोहतक। रोहतक में सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत है एक सौ उनतालीस, एक सौ उनतालीस। अब ये, ये पूछे हैं गाइस क्वेश्चन, तो सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत वाला जिला रोहतक, कितनी? एक सौ उनतालीस। फरीदाबाद का राजा कौन था? ये भी पूछा गया गाइस, राजा नाहर सिंह। हरियाणा का सबसे बड़ा गांव सिसाय, कहां पे स्थित है? हिसार, हिसार जिले में स्थित है सिसाय गांव। हरियाणा का सबसे बड़ा गांव सिसाय गांव कहां पे स्थित है? हिसार। फरीदाबाद में कितने उपमंडल हैं? आपसे पूछ लेगा, पूछ सकता है। फरीदाबाद में कितने उपमंडल? तीन, फरीदाबाद, बल्लभगढ़ और बड़खल। ठीक है गाइस, ये तो मैंने आपको बता दिए। अच्छा, ये इसके ही है। अंबाला में सबसे अधिक वर्षा होती है, ये भी कुछ हरियाणा के किस जिले में सबसे ज्यादा वर्षा होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो हरियाणा के किस जिले में सबसे ज्यादा वर्षा होती है? अंबाला में गाइस। और गाइस पीएन और Sweeper के में ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया है, लोगों से मैंने बार बार पूछा था, ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया है। नई दिल्ली में फरीदाबाद से के बीच ट्रेन से कितने मिनट लगते हैं? मतलब फरीदाबाद से हम नई दिल्ली जाएंगे या दिल्ली जाएंगे तो कितना समय लगता है ट्रेन से? सोलह मिनट। ये क्वेश्चन मैंने बहुत सारे लोगों से पूछा था तो उन्होंने यही जवाब जवाब दिया था कि नहीं पता, नहीं पता, नहीं पता। तो सोलह मिनट लगते हैं गाइस, सोलह मिनट। इस क्वेश्चन को दिमाग पर रख लीजिए। फरीदाबाद के निर्वाचन अधिकारी कौन है? निर्वाचन यानी कि जो फरीदाबाद में वोट डलवाते हैं, प्रत्येक जिले का एक अधिकारी होता है, तो निर्वाचन अधिकारी हमारे यशपाल। कौन है? यशपाल। तो गाइज ये मैंने आपको बता दिए फरीदाबाद में कितने निर्वाचन अधिकारी हैं। तो गाइज याद रखेंगे आप, ठीक है गाइज। और आपसे निवेदन गाइज, मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, और जैसे ही कोई क्वेश्चन की अपडेट आती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा गाइज। दोस्तों, दोस्तों फरीदाबाद में छह विधानसभा सीट हैं और जिनमें से चार बीजेपी के कब्जे में हैं, एक निर्दलीय नैनपाल रावत पृथला से और एक कांग्रेस की है। ठीक है गाइस, कांग्रेस के कौन है? कांग्रेस के हैं गाइस नीरज शर्मा।
नंबर दो पे जो ये नीरज शर्मा कांग्रेस, कहां से? एनआईटी फरीदाबाद से। तो गाइज इनको पढ़ लेते हैं क्योंकि ये भी पूछे गए तभी मैं आपके सामने लाया हूं। और गाइज कैसी भी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास कमेंट करें, मैं हर कमेंट का जवाब दूंगा। और गाइज जिन जिन से जो जो क्वेश्चन पूछे गए प्लीज मेरे पास कमेंट करके मुझे जरूर बताएं, ठीक है गाइज। इसके बाद फरीदाबाद में छह विधानसभा सीट है, चार बीजेपी की, एक कांग्रेस की। पृथला नैनपाल रावत है विधायक निर्दलीय। एनआईटी फरीदाबाद, एनआईटी फरीदाबाद से मैंने भी आपको बताया Neeraj Sharma, N for NIT, N for Neeraj Sharma Congress. Badkhal से सीमा त्रिखा बीजेपी। बल्लभगढ़ से मूलचंद शर्मा परिवहन मंत्री। फरीदाबाद से नरेंद्र गुप्ता बीजेपी। आपसे पूछे फरीदाबाद के विधायक कौन है? नरेंद्र गुप्ता। मूलचंद शर्मा बीजेपी परिवहन मंत्री। तिगांव राजेश नागर गुर्जर समाज से आते हैं बीजेपी। तो गाइज ये है आपके सामने ये ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब गाइज मसले की बात यह है या मुद्दे की बात यह है कि आप जितने भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएं, पीएन पीएन के तो हो, चल रहे हैं और Sweeper के हो गए, जो जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए गाइस कमेंट में जरूर करें उनको और मुझे बताएं। और हाँ, आपका इंटरव्यू गाइस जब ही होगा या आपसे क्वेश्चन तभी पूछे जाएंगे जब आपका ड्रेसिंग सेंस अच्छा होगा। ड्रेसिंग सेंस का मैंने वीडियो डाला हुआ है गाइस, मैंने अभी तक तीन लड़कों से पूछे थे, उनसे ही क्वेश्चन पूछे गए क्योंकि उनका ड्रेसिंग सेंस प्रॉपर था। तो गाइज आप सभी से निवेदन है मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें गाइज, और इन क्वेश्चनों को अपने दिमाग में सीधे सीधे उतार कर जाएं। कोई भी दिक्कत हो कमेंट करें मेरे पास, ठीक है गाइज। और जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे मैं आगे जाके डाल दूंगा आपके वीडियो में, ठीक है गाइज, ताकि आप अच्छे से देख सके और सेलेक्ट हो सकें। Thank you guys, very very thank you.